Hello guys, हमारा आज का टॉपिक है hormones के कार्य, फंक्शन ऑफ hormones. इसे पढ़ने से पहले जानेंगे hormones क्या है। hormones एक ग्रीक शब्द है जो हमें उत्तेजित करने में मदद करता है। अब देखेंगे संरचनात्मक क्रियाएं। अनेक hormones, बहुत सारे hormones शरीर में ऊतक विभेदन, ऊतक को अलग करने, परिवर्तन व वृद्धि, वृद्धि मतलब बढ़ाना होता है, का नियंत्रण करते हैं। जैसे पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि मास्टर ग्रंथि को कहते हैं, थायराइड ग्रंथि व जनदों के hormones. अनेक हार्मोन शरीर में ऊतक विभेदन, परिवर्तन व वृद्धि का नियंत्रण करते हैं, जैसे पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि व जनदों के hormones. अब देखेंगे तंत्रिका तंत्र का विकास व नियमन। तंत्रिका तंत्र क्या है? जो हमारे पूरे बॉडी को कंट्रोल करता है उसे तंत्रिका तंत्र कहते हैं। थायरोक्सिन हार्मोन के द्वारा तंत्रिका तंत्र का विकास व नियमन होता है। थायरोक्सिन एक हार्मोन है जिसके द्वारा तंत्रिका तंत्र का विकास व नियमन होता है। इस हार्मोन की अल्पता से मानसिक विकार उत्पन्न होते हैं। अगर यह कम हो जाए तो मानसिक विकार उत्पन्न होता है। अब देखेंगे समन्वयन। कुछ ग्रंथि के हार्मोन अन्य ग्रंथियों का नियंत्रण करते हैं, जैसे पीयूष ग्रंथि के हार्मोन अन्य ग्रंथियों का नियमन करते हैं। अब देखेंगे उपचाई उप, उपापचयी क्रियाएं। अनेक हार्मोन जैसे थायराइड, इंसुलिन हार्मोन शरीर के उपापचय क्रियाओं का नियमन करते हैं। अब हम पढ़ेंगे हार्मोन के गुण, कैरेक्टर ऑफ hormones. हार्मोन पोषक पदार्थ नहीं होते हैं, ये अत्यल्प मात्रा में बनते हैं तथा उसी मात्रा में क्रियाशील होते हैं। मतलब यह पोषक पदार्थ नहीं है, हार्मोन पोषक पदार्थ नहीं है। ये अत्यल्प का मतलब होता है कम, कम मात्रा में बनते हैं तथा उसी मात्रा में क्रियाशील होते हैं जिस मात्रा में वो बनते हैं। अगर कम बनते हैं तो जितना बनते हैं उसी मात्रा में क्रियाशील होते हैं। ये रासायनिक दृष्टि से प्रोटीन या अमीनो अम्ल या पेप्टाइड्स या स्टीरॉयड्स के रूप में होते हैं। ये जल तथा रुधिर के प्लाज्मा में विलय होते हैं। जल का मतलब होता है पानी और रुधिर का मतलब होता है रक्त। विलय का मतलब होता है मिलना। ये पानी तथा रक्त के प्लाज्मा में मिले होते हैं। इनका आणविक भार कम होता है, अतः ये प्लाज्मा झिल्ली द्वारा विसरित होकर लक्ष्य अंग तक पहुंच जाते हैं। ये प्लाज्मा झिल्ली द्वारा विसरित होकर लक्ष्य अंग जहां उनको पहुंचना था वहां तक पहुंच जाते हैं। इनकी उपस्थिति प्लाज्मा झिल्ली की पारगम्यता को बढ़ा देती है। किसकी उपस्थिति? hormones की उप, उपस्थिति। छठवां देखेंगे, ये अपने कार्य स्थल पर कार्योपरांत विघटित हो जाते हैं, एंजाइम की तरह अछूते नहीं बच पाते हैं। ये किसी विशिष्ट जैव रासायनिक क्रिया को प्रभावी नहीं प्रभावित नहीं करते हैं, बल्कि ये केवल लक्ष्य अंग को, लक्ष्य का मतलब होता है टारगेट, जहां आपको जिस चीज़ को आपको करना है, एम बोल सकते हैं, टारगेट बोल सकते हैं, उसी को लक्ष्य कहते हैं, को प्रभावित करने का कार्य करते हैं। चूँकि ये हमेशा विघटित होते रहते हैं, अतः इनका संश्लेषण तथा स्रावण संबंधित अंतःस्रावी ग्रंथियों से निरंतर होता रहता है। हार्मोन हार्मोन के विघटन से बनने वाला पदार्थ उत्सर्जन द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। उत्सर्जन उत्सर्जन का मतलब होता है जो भी आपके शरीर के अंदर वेस्ट चीज़ है, मतलब जो आपके शरीर के लिए यूजफुल नहीं है, जो निकाल दिया जाता है, जैसे कि मल मूत्र, उसे उसे उत्सर्जन कहते हैं। प्रत्येक हार्मोन किसी विशिष्ट जैव रासायनिक क्रिया को प्रभावित नहीं करते हैं, बल्कि उससे संबंधित समस्त उपापचयी क्रिया इससे प्रभावित होते हैं। ये जाति विशेष के लिए विशिष्ट नहीं होते, बल्कि एक जीव में स्रावित होने वाले हार्मोन को दूसरे जीव के शरीर में प्रविष्ट कराने पर वहाँ भी अपनी वैसी ही सक्रियता प्रदर्शित करता है। मानव शरीर में उत्पन्न होने वाला वृद्धि हार्मोन चूहों या अन्य स्तनियों, स्तनियों का मतलब होता है जो जमीन पर चलते हैं उसे स्तनधारी कहते हैं, के शरीर में भी मानव शरीर की तरह ही क्रिया करता है। हार्मोन का जीव के अनुवांशिकी से संबंध नहीं होता है, अर्थात ये माता पिता के लक्षणों का संततियों में होने वाली वंशानुगति का निर्धारण नहीं करते हैं। मतलब बोलते हैं ना कि हर लक्षण माता पिता पर जाता है, लेकिन हार्मोन एक ऐसा रासायनिक स्रावण है जो माता पिता मतलब अनुवांशिकी पर निर्भर नहीं करता। हमारा उत्तर यहीं समाप्त हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.